नमस्कार, DNP India में आपका स्वागत। मैं हूं आपके साथ राहुल चौधरी। बीते दिनों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के दौरे पर थे। उन्होंने कई परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। PM Modi ने गुजरात के Dwarka की जनता को बावन हजार करोड़ की सौगात दी। रविवार को PM Modi ने यहां पहले बेट Dwarka मंदिर में पूजा अर्चना की, सबसे लंबे केबल ब्रिज सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किया। इसके बाद PM Modi ने Dwarka के पंचकुई समुद्री तट पर स्कूबा डाइविंग भी की। PM Modi गहरे समुद्र में गए और उस स्थान पर प्रार्थना की जहां भगवान श्री कृष्ण का जलमग्न Dwarka शहर है। यह प्राचीन शहर भगवान श्री कृष्ण से जुड़ा हुआ है, जो भव्यता और समृद्धि का केंद्र था। यह समुद्र के भीतर एक ऐसा स्थान है जो अपनी समुद्र सांस्कृतिक और आध्यात्मिक विरासत को संजोए हुए है। अब सियासी जानकार PM Modi की इस स्कूबा डाइविंग को दो तथ्यों से जोड़कर देख रहे हैं। पहला, PM Modi ने स्कूबा डाइविंग के जरिए भगवान श्री कृष्ण से अपने गहरे जुड़ाव को उजागर किया। PM Modi ने इसको लेकर कहा कि यह एक दिव्य अनुभव था। उन्होंने समुद्र में उस जगह डुबकी लगाई जहां जलमग्न Dwarka शहर है। PM Modi ने अपने एक्स अकाउंट पर इन तस्वीरों को शेयर करते हुए लिखा, पानी में डूबी Dwarka नगरी में प्रार्थना करना बेहद ही दिव्य अनुभव था। मुझे आध्यात्मिक वैभव और शाश्वत भक्ति के एक प्राचीन युग से जुड़ाव महसूस हुआ। भगवान श्री कृष्ण हम सभी को आशीर्वाद दें। 22 जनवरी को PM Modi ने अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा कर कहा था कि सदियों की प्रतीक्षा के बाद हमारे राम आ गए हैं। पांच सदी की प्रतीक्षा के बाद रामलला अपने भव्य मंदिर में विराजमान हो गए हैं। PM Modi ने कहा था कि राम विवाद नहीं, राम समाधान है। राम सिर्फ हमारे नहीं हैं, राम तो सबके हैं। राम मंदिर के उद्घाटन के बाद अयोध्या में भक्तों का जो जन सैलाब उमड़ा, उनकी तस्वीरें हम सभी ने देखी हैं। एक तरफ बीजेपी चुनाव प्रचार में राम मंदिर के मुद्दे को खूब भुना रही है और जनता इसे स्वीकार भी कर रही है। लोगों का कहना है कि जो कोई ना कर सका वो PM Modi और बीजेपी सरकार ने कर दिखाया। दूसरा, सियासी जानकारों का यह भी कहना है कि Dwarka में एडवेंचर स्पोर्ट्स और टूरिज्म को बढ़ावा देने के मकसद से PM Modi ने स्कूबा डाइविंग की। PM Modi इससे पहले लक्षद्वीप में भी स्कूबा डाइविंग कर चुके हैं और तब उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुई थी। प्रधानमंत्री मोदी ने Dwarka में एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि आज जो मैंने अनुभव किया वो हमेशा मेरे साथ रहेगा। मैं समुद्र के भीतर गया और प्राचीन Dwarka नगरी के दर्शन किए। पुरातत्वविदों ने Dwarka के बारे में काफी कुछ लिखा है। हमारे धार्मिक ग्रंथों में भी बताया गया है कि Dwarka में ऊंची ऊंची इमारतें थीं और सुंदर दरवाजे थे। समुद्र के भीतर मैंने दिव्यता का अनुभव किया। मैं हमेशा से वहां जाने का इच्छुक था और Dwarka नगरी के अवशेषों को छूना चाहता था। आज मैं भावुक हूं क्योंकि मेरा दशकों पुराना सपना पूरा हो गया है। हमने अक्सर देखा है कि PM Modi के आह्वान पर पूरा देश एकजुट हो जाता है। PM Modi के लक्षद्वीप दौरे के बाद से आम लोगों में लक्षद्वीप का ट्रेंड काफी कई फीसदी बढ़ गया है। जानकार बता रहे हैं कि Dwarka के इस दौरे के बाद वहां भी टूरिज्म के नजरिए से हालात बदल सकते हैं। अब आगे क्या होगा उसका रहेगा इंतजार। अभी के लिए इतना ही। खबरों का सिलसिला जारी है, आप देखते रहें DNP INDIA. नमस्कार।